अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Dr. Inqalab Fareed और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और Facebook पेज। अच्छा, मुंह की जो बदबू है ये एक काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम है जिसको मैंने पिछली वीडियो में बड़ी डिटेल में, बहुत डिटेल में पंद्रह मिनट की वीडियो बनाई है, उसको डिस्कस किया है। वो अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो देख लें और वो बल्कि ज़रूर देख लें अगर आपने नहीं देखी। और आज की जो वीडियो वीडियो है वो उसी की कंटिन्यूएशन है। आज मैं आपको कुछ ऐसी आदत बताऊंगा, कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स बताऊंगा अगर जिनसे आप अवॉइड कर लेंगे और कुछ ऐसी हैबिट्स हैं जो आप डेवलप कर लेंगे अपने अंदर तो आपकी मुंह की जो बदबू है आप उससे काफ़ी हद तक बच जाएंगे और आपको इंशाल्लाह नहीं होगी दोबारा। सबसे पहले हम ये वीडियो थोड़ी सी शॉर्ट बनाते हैं, जल्दी जल्दी बनाते हैं। सबसे पहले तो ये कि आपने जिस चीज़ से अवॉइड करना है पहले उन चीज़ों को डिस्कस कर लेते हैं कि सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि हमारे मुंह में जो बदबू है वो क्यों होती है, उसकी काफ़ी सारी वजूहात हैं, वो मैंने डिस्कस की हैं। वो आप अगर आपने नहीं देखी वीडियो तो ये वीडियो आपको शॉर्ट और इनकम्प्लीट लगेगी, तो इसलिए वो देख लें। सबसे पहले जो एक बहुत बड़ी वजह है मुंह की बदबू की वो है मुंह की खुश्की, मुंह के अंदर थूक का ना होना। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुंह के अंदर खुश्की पैदा करती हैं, जो मुंह की जो अंदर जो थूक है, जो सलाइवा है, उसकी सिक्रीशन को कम करती हैं। तो जिनमें सबसे ज़्यादा जो आजकल यूज़ हो रही है चीज़ वो है कॉफ़ी, जो हम कॉफ़ी पीते हैं। कॉफ़ी क्या करती है कि हमारे मुंह के अंदर मौजूद थूक को कम कर देती है, तो जिसके नतीजे में जब थूक कम होगी तो मुंह की सफाई बेहतर नहीं होगी और मुंह के अंदर बदबू आना शुरू हो जाएगी। दूसरे नंबर पे कॉफ़ी के अंदर जो वोलेटाइल सल्फ़र कंपाउंड्स बनते हैं, अगर कॉफ़ी आपके मुंह के अंदर रहे मौजूद तो वो काफ़ी ज़्यादा है उसकी अमाउंट, तो इस वजह से भी आपके मुंह की बदबू जो है वो बढ़ जाती है। तो इसलिए कॉफ़ी को अवॉइड करें, जितना हो सकता है कम से कम यूज़ करें। तो कॉफ़ी से आपके मुंह की बदबू बढ़ती है, तो ये जहन में रखें। दूसरी चीज़ जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मज़हब में तो जायज़ ही नहीं है, वो है शराब। अगर वो आप पीते हैं तो उसकी वजह से मुंह के अंदर जो है वो बदबू बहुत ज़्यादा आती है, क्योंकि उसके कंपाउंड जो रिएक्शन होते हैं, जो कन्वर्ट होती है, तो उसकी बदबू काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इसलिए जो अल्कोहल है, जो शराब है, उसको आपने अवॉइड करना है, उससे भी आपके मुंह की बदबू जो है वो बढ़ जाती है। तीसरे नंबर पे जो इस थूक की खुश्की है वो सिगरेट स्मोकिंग है। सिगरेट स्मोकिंग भी इसी मुंह की जो खुश्की है उसकी वजह बनती है, तो जिसके नतीजे में मुंह की जो है वो बदबू आना शुरू हो जाती है। तो सिगरेट को भी मिनिमाइज़ करें या ख़त्म कर दें तो बेहतर है। इसके और और भी काफ़ी सारे नुकसान हैं, लेकिन मुंह की बदबू भी एक वजह है कि जो सिगरेट स्मोकिंग की वजह से होती है। आ, उसके अलावा जितने भी पान है, नस्वार है, गुटखा है, ये सारी चीज़ें इनके अंदर साफ ज़रा खुशबू वाली चीज़ें पान जैसे पान पान के अंदर डाली होती है, लेकिन इन द लॉन्ग रन इनकी वजह से मुंह के अंदर इन्फेक्शंस होते हैं और मुंह की बदबू जो है वो उसमें इजाफा होता है। तो इन चीज़ों को अवॉइड करें। इसके अलावा एक च्यूइंग च्युइंगम मिलती है जाइलिटोल बेस्ड, जिसके अंदर जाइलिटोल होता है। जाइलिटोल एक समझे शुगर है जो कि शुगर फ्री है समझें, जिसमें नॉन कैरियोजेनिक है, जो जिससे कैविटी प्रोड्यूस नहीं हो सकती। तो वो जाइलिटोल जो है वो थूक की पैदावार को बढ़ाती है, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना यूज़ करें घर के अंदर, ताकि जब भी आप सफ़र में हैं या जहाँ पे भी हैं तो उसको च्युइंगम को साथ रखें, उसको ज़ाइलिटोल जो है वो यूज़ करें, उससे आपकी जो मुंह की बदबू है वो ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा जो है अपनी रूटीन के अंदर आप इस चीज़ को इनकॉर्पोरेट करें कि आप ऐसे फ्रूट्स लें जिनके अंदर सिट्रिक एसिड बहुत ज़्यादा है। सिट्रिक एसिड का मतलब ये है कि उसमें आपके सबसे ज़्यादा जो जिसमें विटामिन सी होता है या जिसमें अस्कॉर्बिक एसिड जिसको हम कहते हैं, या जो तुर्श वाले जितने भी चीज़ें हैं, मतलब जिसमें हमारा जो है वो माल्टा आ गया, हमारा किन्नू आ गया, हमारा जितने भी ये ऑरेंजेस आ गए, इसके अलावा हमारा जो अमरूद है, ये चीज़ें भी आपके अंदर मुंह के अंदर जो थूक की जो सेलिवेशन है, जो थूक की पैदावार है, उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा देती हैं। तो थूक जितनी ज़्यादा पैदा होगी उतनी मुंह की फ्लशिंग होगी, सफाई होगी और मुंह आपका खुशगवार महसूस होगा आपको। तो इसलिए इन फ्रूट्स का ज़्यादा से ज़्यादा जो है आपने इस्तेमाल करना है। इसके अलावा मैं एक स्पेशल वीडियो बना चुका हूँ टंग स्क्रैपर के ऊपर। टंग स्क्रैपर आप जो है वो डेली यूज़ करें। सुबह जब आप उठते हैं ब्रश तो करते हैं, नहीं करते, किया करें, ब्रश करते हैं तो उसके बाद टंग स्क्रैपर यूज़ करें। अगर टंग स्क्रैपर आपके पास मौजूद नहीं है तो ब्रश से ही आप टंग को स्क्रैप कर लें या टंग को साफ़ कर लें। ज़बान अपनी साफ़ ज़रूर रखें, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मुंह को बदबू करने की जो सबसे बड़ी जो मेजर रिजर्वायर है, जो सबसे बड़ी वजह है, वो आप, हमारी आपकी ज़बान है। तो ज़बान के ऊपर जो गंद मैल होती है वो बदबू, मुंह की बदबू करती है। तो इसलिए ज़बान को साफ़ करने के लिए टंग स्क्रैपर बेहतर है, वरना ब्रश जो है आप इसी से ही अपनी टंग को भी साफ़ कर सकते हैं। इसके अलावा रेगुलर चेकअप्स, हमारे क्लिनिक्स पे आके आप चेकअप करवाएं ताकि बेहतर तरीके से हम देख सकेंगे कहाँ कहाँ पे कोई क्या क्या चीज़ है जो आपके मुंह में बदबू पैदा कर रही है, उसमें क्या क्या हो सकता है। हो सकता है आपको कोई कैविटी हो, उस कैविटी की वजह से उसमें खाना फंस रहा हो, ज़रात सारे फंसते जा रहे हों, जिसके नतीजे में वो बदबू काज कर रहे हों। इसके अलावा आपके जो मसूड़े हैं उनकी बीमारी हो सकती है, उसकी वजह से मुंह की बदबू हो सकती है, तो चेकअप में वो डिटेक्ट हो जाएगी। इसके अलावा हो सकता है कोई फूड जो है वो पॉकेटिंग बनी हुई हो जिसमें फूड इंट्रैप हो रही हो, दो दांतों के दरमियान में कोई खला हो, या कोई आपके आर्टिफिशियल टीथ लगे हों, आपके कोई ब्रिज लगा हो, आपका क्राउन लगा हो, आपके कोई डेंचर लगा हो, तो उसमें इस तरह की चीज़ें हो कि खाना फंसने की जगह हो जहाँ पे आपका खाना फंसा हुआ हो, तो वो चेकअप के ऊपर देखा जाएगा और उसको ठीक किया जाएगा। तो इसलिए चेकअप्स नेसेसरी हैं रेगुलर। इसके अलावा बाकी जो चीज़ें मैंने बताई हैं इनका अगर आप एहतियात करेंगे तो बेहतर है कि इन चीज़ों को अगर फॉलो करेंगे तो आपके मुंह की बदबू है ना काफ़ी कंट्रोल हो जाएगी। इसके अलावा कुछ और वजूहात भी होती हैं मुंह की बदबू की, जिसमें मैंने बड़ी डिटेल से डिस्कस की है पिछली वीडियो में, लेकिन अब थोड़ा सा ओवरव्यू ले लेते हैं उसका कि जो आपकी टॉन्सिल्स हैं उनके अंदर स्टोन हो सकते हैं, उनके अंदर इन्फेक्शन हो सकता है, उसकी वजह से आपके मुंह की बदबू हो सकती है। गर्ड जो है आपका गैस्ट्रोएसोफेगियल रिफ्लक्स डिजीज़, उसके नतीजे में भी आपके मुंह की जो बदबू है वो बढ़ सकती है। तो इस इसके लिए आप ईएनटी वाले को भी चेक कर करा सकते हैं, स्पेशलिस्ट को, जो कि आपके जो नाक और कान और गले के डॉक्टर होते हैं, ताकि वो बेहतर तरीके से अगर कोई और वजह है तो वो भी आपको देख के बता सकें। और इसके अलावा जो गर्ड की वजह से अगर आपको मुंह की बदबू आ रही है, एसिडिटी की वजह से, जो कि रिफ्लक्स आपकी डिजीज़ है, तो उसके लिए आपको जो है वो आपको गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को चेक कराना पड़ेगा। तो इसलिए अपनी सेहत का ख्याल करें। उम्मीद है आप आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.